नमस्कार दोस्तों, हिमालय एजुकेशन हब के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, आज 25 जून 2024 को दक्षिणी पश्चिमी मानसून राजस्थान प्रदेश के दक्षिण पूर्वी भागों के अंदर पहुंच चुका है। जल्दी ही राजस्थान के सभी जिलों के अंदर यह मानसून पहुंच जाएगा, जिससे प्रदेशवासियों को गर्मी से राहत मिलेगी। तो चलिए गाइज, आज के इस वीडियो में अपन चर्चा करेंगे CET 2024 की गर्मी से किस प्रकार से राहत पाई जाए। तो इस वीडियो में अपन यह देखेंगे कि पिछली बार जो सीईटी हुई थी उसमें परीक्षा का पैटर्न कैसा था, जो प्रश्न थे, प्रश्नों की प्रकृति कैसी थी, इसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। साथ साथ में अपन यह भी देखेंगे कि किस सब्जेक्ट के किस पोर्शन से कितने क्वेश्चन आए हैं और कौन सा सब्जेक्ट जो है उसमें कंटेंट कम है, उस सब्जेक्ट के अंदर टॉपिक कम है, लेकिन वह सब्जेक्ट आपको मार्क्स अच्छे दिलवा सकता है। इस बारे में अपन चर्चा करेंगे। सबसे पहले अपन बात करेंगे भारतीय इतिहास की और राजस्थान के इतिहास की, जहां से लगभग पंद्रह सवाल आते हैं। राजस्थान का इतिहास और भारत का इतिहास दोनों को मिला के लगभग पंद्रह सवाल आते हैं। इसके अलावा अगर सिर्फ अपन बात करें आर्ट एंड कल्चर की, राजस्थान की आर्ट एंड कल्चर, जहां से पच्चीस सवाल जो है वो परीक्षा में आते हैं। पच्चीस सवाल मतलब कि पचास मार्क्स। आर्ट एंड कल्चर जो है वो पचास मार्क्स अकेली कवर करती है आपकी। इसके अलावा राजस्थान का इतिहास और भारत का जो इतिहास है, यहाँ से लगभग पंद्रह सवाल आते हैं। तो पचास मार्क्स मतलब आर्ट एंड कल्चर के कितने क्वेश्चन हो गए भाई? पच्चीस क्वेश्चन। चलिए ठीक है, इसके बाद में अपन चर्चा करेंगे, इसके बाद अपन चर्चा करेंगे भारत का भूगोल और राजस्थान का भूगोल। राजस्थान के भूगोल की बात करें तो लगभग पंद्रह सवाल आते हैं राजस्थान के भूगोल से। भारत के भूगोल की बात करें तो लगभग दस सवाल आते हैं भारत के भूगोल से। दोनों को ऐड किया जाए तो वही पच्चीस सवाल बनते हैं और कितने मार्क्स हो गए? पचास मार्क्स, पचास नंबर जो है आपके हो गए। तो पचास नंबर की इंडियन ज्योग्राफी, राजस्थान ज्योग्राफी, ठीक है, और पचास नंबर की अकेली आर्ट एंड कल्चर। तो ये तीन चीजें हैं, इनके ऊपर आपको अपनी कमांड जो है वह बहुत ही मजबूत करनी है। कौन कौन सी तीन चीजें? एक तो राजस्थान आर्ट एंड कल्चर, एक राजस्थान ज्योग्राफी और एक इंडियन ज्योग्राफी, ठीक है। टॉपिक जो है वो आप इसमें लिखे हुए आप देख सकते हैं। भौतिक स्वरूप, पर्वत, पठार, मरुस्थल, मैदान, जलवायु और मानसून तंत्र, प्रमुख नदियां, बांध, झीलें एवं सागर। जिस प्रकार से इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको कहा था कि दक्षिण पश्चिमी मानसून जो शाखा है वह राजस्थान में प्रवेश कर चुकी है। तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप मुझे यह जरूर बताओगे कि कितनी प्रकार की मानसूनी शाखाएं जो है वह राजस्थान में बारिश करती हैं, ठीक है। चलिए गाइस, प्रमुख नदियां, बांध, झीलें एवं सागर, वन्य जीव जंतु एवं अभ्यारण्य, इसके बाद में प्रमुख फसलें, ठीक है, ऊर्जा संसाधन, औद्योगिक प्रदेश और हाईवे जो है, हाईवे और मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, परिवहन के प्रकार जो है आपके इंडियन ज्योग्राफी के अंदर ऐड किए गए हैं। राजस्थान ज्योग्राफी की अगर बात करें तो इसमें जैसे मृदाएं हैं, रबी एवं खरीफ की प्रमुख फसलें हैं, जनसंख्या, प्रमुख जनजातियां, धात्विक। हालांकि जनसंख्या वाले जो बच्चे, जो पुराने बच्चे हैं, काफी दिनों से तैयारी कर रहे हैं, जो बच्चे कभी कभार बेचारे एक दो नंबर से, तीन नंबर से, चार नंबर से रह जाते हैं, तो अब की बार हंड्रेड परसेंट उन सभी बच्चों की नौकरी लगनी चाहिए। और उन बच्चों के यह जनसंख्या वाला टॉपिक तो मेरे हिसाब से अच्छे से तैयार हो गया होगा, क्योंकि हर एक एग्जाम में जनसंख्या से तीन चार तीन चार क्वेश्चंस आते रहते हैं। चलिए आगे अगर अपन बात करें नेक्स्ट सब्जेक्ट की, अगर अपन बात करें तो अगला सब्जेक्ट है राजस्थान पर विशेष बल के साथ भारतीय राजनीतिक व्यवस्था। इसमें अगर डायरेक्ट अपन बात करें तो दो तीन क्वेश्चन तो आते हैं भाई अपने इंडियन पॉलिटी से, दो तीन क्वेश्चन आते हैं इंडियन पॉलिटी से। इसके अलावा सात आठ क्वेश्चन आते हैं राजस्थान पॉलिटी से, सात आठ क्वेश्चन आते हैं राजस्थान पॉलिटी से। टोटल सवालों की अगर बात की जाए तो यहां से लगभग दस सवाल आते हैं, अर्थात कितने नंबर हो गए भाई, बीस मार्क्स। चलिए, जिसमें आयोग वाला जो पोर्शन है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तो आयोग वाले पोर्शन को आप बिल्कुल भी स्कैप ना करें। चलिए गाइस आगे देखते हैं अपन। आगे बात करें भारत की अर्थव्यवस्था और राजस्थान की अर्थव्यवस्था। तो भारत की अर्थव्यवस्था और राजस्थान की अर्थव्यवस्था के टॉपिक आप सभी देख सकते हैं। देखो भारत की जो अर्थव्यवस्था है इसमें मुख्य चीजें होती है भाई, जो टर्मिनोलॉजी होती है, इकोनॉमिक्स की जो टर्मिनोलॉजी है, अगर आपने इकोनॉमिक्स की टर्मिनोलॉजी को समझ लिया तो भारत की जो अर्थव्यवस्था है इसका सारा का सारा काम तमाम, आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, आप क्वेश्चन आराम से सोल्व कर लोगे, क्योंकि इतने डीप क्वेश्चन यहाँ से नहीं आते हैं। फिर बात करें राजस्थान की अर्थव्यवस्था की, तो राजस्थान की अर्थव्यवस्था के सारे के सारे टॉपिक जो हैं वो आपके इकोनॉमिक सर्वे के अंदर कवर हो जाते हैं। आपका जो इकोनॉमिक सर्वे है जो अभी कुछ ही दिनों में रिलीज होने वाला है और उसी में से क्वेश्चन आएंगे, पूरा का पूरा इकोनॉमिक सर्वे है वो आपको पढ़ाया जाएगा, आप बिल्कुल भी फिक्र ना करें, ठीक है। तो अगर बात करें अपन भारत की अर्थव्यवस्था की और राजस्थान की अर्थव्यवस्था की, तो यहां से लगभग बीस क्वेश्चन आते हैं। इस पूरे पोर्शन से, इस पूरे पोर्शन से लगभग बीस क्वेश्चन जो है वो आते हैं, जिसमें से दस क्वेश्चन का वेटेज रहता है जनरल जो अपनी इकोनॉमिक्स है, जो इकोनॉमिक्स की टर्मिनोलॉजी है उससे संबंधित, और बचे हुए जो क्वेश्चन है वो आते हैं इकोनॉमिक सर्वे से और राजस्थान की इकोनॉमी से, ठीक है। चलिए गाइस आगे अपन बात करेंगे इसके बाद में साइंस एंड टेक्नोलॉजी की। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर अगर अपन देखें तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से दस क्वेश्चन आपके फिक्स रहते हैं। दस जो क्वेश्चन है ये आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी से फिक्स रहते हैं। इसके बाद में अगर अपन बात करें मैथ्स रीजनिंग की, फिर अपन बात करेंगे लैंग्वेज की, लैंग्वेज के बाद में अपन बात करेंगे कंप्यूटर की, कंप्यूटर के बाद में अपन देखेंगे कि जो करंट अफेयर है वहां से कितने सवाल आते हैं। चलिए आगे देखते हैं अपन तार्किक विवेचन एवं मानसिक योग्यता, मतलब अपन देखेंगे रीजनिंग, और मैथमेटिक्स, रीजनिंग और मैथमेटिक्स, ये आपके सामने रीजनिंग और मैथमेटिक्स के टॉपिक हैं। अगर आप इसके अंदर देखें तो मैथ्स के पिछली सीईटी की एग्जाम में क्वेश्चन आए थे पांच, रीजनिंग के क्वेश्चन आए थे दस। तो इस बार ऐसा हो सकता है ये वाले नंबर यहां जा सकते हैं और ये वाले नंबर यहां जा सकते हैं, इसलिए आप किसी भी सब्जेक्ट को हल्के में ना लें। मैथ और रीजनिंग ये दो ऐसे सब्जेक्ट हैं जो आपको पूरे में से पूरे नंबर दिला सकते हैं। मान लो यहां से अगर बीस क्वेश्चन आए इस पोर्शन से, तो आपका अगर ये अच्छे से पढ़ा हुआ है, अच्छे से तैयार है, तो आपके चालीस मार्क्स जो है वो कोई भी नहीं रोक सकता। तो मैथ और रीजनिंग ये ऐसे सब्जेक्ट होते हैं किसी भी परीक्षा की जो मेरिट है उसमें आपका स्थान जो है निश्चित करते हैं, सुनिश्चित करते हैं। इसके बाद में अगर अपन बात करें लैंग्वेज की, तो लैंग्वेज में वही फिक्स रहता है, हिंदी के टॉपिक ये हैं और हिंदी के अंदर दस क्वेश्चन आते हैं। फिर बात करें अगर अपन इंग्लिश की, तो इंग्लिश का वेटेज भी वही दस क्वेश्चन का रहता है। चलिए आगे अगर अपन देखें कंप्यूटर के बारे में, और कंप्यूटर के बाद में अपन देखेंगे समसामयिक घटनाएं। ये कंप्यूटर का सिलेबस है, आप एक बार कंप्यूटर का सिलेबस जरूर देख लें। Characteristics of computer, computer organization including RAM, ROM, file system, input devices, computer software, relationship वगैरह, ठीक है। तो ये कंप्यूटर और जो करंट अफेयर है इनसे मिला के टोटल सवाल आते हैं भाई पंद्रह सवाल, और इन पंद्रह सवालों में से दस सवाल का हिस्सा रहता है समसामयिक घटनाओं का, और पांच सवाल जो है आपके पांच क्वेश्चन आते हैं कंप्यूटर से, पांच क्वेश्चन आते हैं भाई कंप्यूटर से, और दस सवाल आते हैं आपके करंट अफेयर के। चलिए ये तो हो गया भाई बंटवारा। इसके बाद में अगर अपन मेजर मेजर चीजें देखें, ठीक है, मेजर मेजर चीजें देखें तो आपको कौन कौन सी चीजों पे अधिक फोकस करना है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले अगर अपन बात करें art and culture, पच्चीस क्वेश्चन आर्ट एंड कल्चर के आते हैं, मतलब पचास मार्क्स के वेटेज हो गया, ठीक है। इसके बाद में अगर अपन बात करें ज्योग्राफी की, ज्योग्राफी में मैं इंक्लूड कर रहा हूं rajasthan geography plus Indian geography, यहां से भी टोटल कितने क्वेश्चन बनते हैं भाई, पच्चीस क्वेश्चन, मतलब फिफ्टी मार्क्स, ठीक है। दो चीजें हो गई। इसके बाद में हाई वेटेज वाले अगर सब्जेक्ट की अपन बात करें तो इनके बाद में आता है अपने रीजनिंग मैथ भी ठीक है भाई, पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, रीजनिंग मैथ वाले क्वेश्चंस भी आप लोग आराम से कर सकते हो। इसके बाद में अगर अपन देखें इकोनॉमी की बात करें, देखो इकोनॉमी अगर आप लोग पढ़ते हो तो इकोनॉमी पढ़ते समय साथ साथ में आपका करंट अफेयर वाला पोर्शन भी अच्छे से तैयार हो जाएगा। इसलिए आप ऐसे सब्जेक्ट जो होते हैं उनको बिल्कुल भी ना छोड़ें, क्योंकि अदर सब्जेक्ट हैं अगर आप उनको थोड़ा बहुत छोड़ भी देते हो तो इतना तो जरूर है कि आपने इतना पढ़ा हुआ है कि जो सवाल लगभग सभी बच्चों को आते हैं वो सवाल तो आराम से आप भी कर लोगे। जरूरत है आपको कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने की। तो ऐसे सब्जेक्ट जो बच्चे कम पढ़ना पसंद करते हैं आप इन्हीं सब्जेक्ट्स की तरफ जाएं। अगर बात करें इनमें तो 20 क्वेश्चन जो है वह इनका वेटेज रहता है, और 20 क्वेश्चन इनका वेटेज रहता है तो मार्क्स कितने हो गई भाई, 40 मार्क्स। ठीक है, बात करें अपन इकोनॉमिक्स की। इकोनॉमिक्स कौन सी, इंडिया और राजस्थान। ठीक है, राजस्थान इकोनॉमिक्स का मतलब है राजस्थान का जो इकोनॉमिक्स सर्वे है वह है। यहां से आते हैं 20 क्वेश्चन, कितने मार्क्स हो गए भाई, 40 मार्क्स। ठीक है, और जैसा कि माहौल बना हुआ है कि 40% का क्राइटेरिया तय किया जाए सीईटी का, कि जिन बच्चों के 40% मार्क्स आ रहे हैं उन बच्चों को सीईटी के अंदर जो भी भर्ती परीक्षाएं होती हैं उन सभी भर्ती परीक्षाओं में बैठने का मौका दिया जाए। तो अगर बात करें 40% का, ठीक है, तो 40% हो गया का भाई, देखना 50 और 50 कितने हो गए, 100, और 40 कितने हो गए, 140, 300 नंबर का आपका पेपर होता है। ठीक है, मतलब अगर आप इसमें 5 क्वेश्चन और सही कर दोगे तो आपके 50% हो जाएंगे। हालांकि 40% की बातचीत चल रही है, क्राइटेरिया की है, 45 भी जा सकता है, 50 भी जा सकता है। ठीक है, आप तैयार रहें मिनिमम 50% के लिए, और आप तैयारी करें 80% 90% मार्क्स के लिए। ठीक है, तो अगर स्मार्ट स्टडी, अगर स्मार्ट तरीके से अगर पढ़ा जाए तो ये सब्जेक्ट भी ऐसे सब्जेक्ट हैं जो आपको, अगर आपने इनको अच्छे से पढ़ लिया तो आपको ये 40 टू 50% मार्क्स तक लेके जा सकते हैं। इनके बाद में अगर बात करें तो जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश, जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश। देखो हिंदी और इंग्लिश से टोटल सवाल आते हैं कितने, 10 सवाल हिंदी से आते हैं और 10 सवाल आते हैं इंग्लिश से। इंग्लिश के जो 10 सवाल आते हैं इनमें से 5 सवाल तो पैसेज से आते हैं, 5 सवाल तो पैसेज से आते हैं। तो पैसेज वाले सवाल तो आप छठी क्लास से ही सही करते आ रहे हो कि सर पैसेज दे दो जितने देने, हम पैसेज से आंसर कर देंगे। इतने हार्ड पैसेज भी नहीं आते यहाँ से। तो मान के चलें कि आप 5 में से अगर 4 सवाल या 5 में से 5 सवाल भी सही करते हो तो ये नंबर आप यहाँ पे बढ़ा सकते हो। ये मार्क्स हो गए आपके 150 और 50% मार्क्स जो है वो आपने हासिल अभी तक कर लिए हैं। ये 150 मार्क्स हो गए। देखो इस प्रकार से तैयारी की जाती है। आप एक कैलकुलेशन करें, एक अच्छी सी आप कैलकुलेशन करें, ठीक है, और उस कैलकुलेशन को ही अपना सब कुछ ना माने, क्योंकि अगर आपने उसी कैलकुलेशन को सब कुछ मान लिया तो आप सिर्फ और सिर्फ उन तीन ही सब्जेक्ट्स को पढ़ पाएंगे। यहां मेरा कहने का मतलब यह है कि ये जो तीन सब्जेक्ट हैं इन पे तो आपको बहुत ही अच्छे से फोकस करना है। इन तीन सब्जेक्ट पे अगर आपने अच्छे से फोकस कर लिया, अगर इन तीन सब्जेक्ट को अगर आपने अच्छे से तैयार कर लिया तो आपके सीईटी के अंदर बहुत ही अच्छे मार्क्स आएंगे और सीईटी के अंदर जितनी भी भर्ती परीक्षाएं होंगी आप उनमें सभी में बैठने के योग्य होंगे। फिर चाहे क्राइटेरिया हो 15 गुना का और फिर चाहे क्राइटेरिया हो 40% का या 50% का, आपको उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इन चीजों को पढ़ने के बाद आप अचानक से बहुत सारे बच्चों से ऊपर पहुंच जाओगे मार्क्स में। इसलिए भाई इन सब्जेक्ट को भूलने की भूल बिल्कुल भी ना करें और इनको अच्छे से तैयार करें। जल्दी ही मिलते हैं अपन अगले किसी इंफॉर्मेशनल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।